हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सफेद प्याज की बहुत ही मजेदार रेसिपी और साथ ही मैं इसको खाने के बेनिफिट्स बताऊंगी। इसके लाभ अगर आप देखेंगे या सुनेंगे ना तो आप हैरान रह जाओगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि सफेद प्याज में पोटेशियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है और जिन लोगों को गुस्सा अधिक आता है ना, उनके लिए तो सबसे ज़्यादा लाभदायक है सफेद प्याज का सेवन करना। ये शरीर को ठंडा रखता है, साथ ही दिमाग को भी शांत रखता है। और लगातार हम अगर सफेद प्याज का सेवन करते हैं ना तो इसमें इन्फ्लेमेशन का स्तर जो होता है वो कम हो जाता है और इसके इन्फ्लामेटरी गुण के कारण ही ब्लड प्रेशर को हाई नहीं होने देता, साथ ही खून का थक्का नहीं जमने देता और साथ ही कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी कंट्रोल में रहता है। तो क्या करना है, मैंने ऊपर के जो छिलके हैं ना वो उतार लिए हैं और उतारने के बाद हम इसे पानी में वॉश कर लेंगे। याद रखिएगा, कट करने के बाद हम वॉश नहीं करेंगे, पहले ही हम इसे धो लेंगे। कट करने के बाद धोएंगे ना तो इसके आधे गुण तो पानी में ही निकल जाएंगे। तो ये देखिए, पहले ही मैंने इसे वॉश कर लिया है और इस तरीके से हमने इसकी स्लाइसिस कट करनी है। ज़्यादा पतली भी कट नहीं करनी, यानी मीडियम साइज में हमने इसकी स्लाइसिस कट करनी है। तीनों ही प्याज के हम स्लाइसिस कट कर लेंगे। और ये देखिए, फिर मैंने लेना है एक मिक्सिंग बोल और उसके अंदर हम ये स्लाइसिस निकाल लेंगे। ये देखिए, इजीली इसके लच्छे हैं वो निकल के आ जाते हैं। इस तरीके से तीनों ही प्याज के हमने लच्छे निकाल लेने हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सफेद प्याज में सल्फर कंपाउंड और फ्लेवोनॉइड एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं जो कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से लड़ने में भी सहायक होते हैं। साथ ही सफेद प्याज खाने से ट्यूमर का खतरा भी हट जाता है और साथ ही इससे खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। और ये देखिए, बातों बातों में मैंने सारे लच्छे निकाल लिए हैं और कुछ मसाले भी मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं, जैसे कि नमक डाला है, चाट मसाला डाला है, साथ ही रेड चिली पाउडर डाला है। अगर आप रेड चिली पाउडर नहीं खाना चाहते तो काली मिर्च का पाउडर इसमें डाल सकते हैं या टोटली स्किप कर सकते हैं। आधा नींबू इसमें निचोड़ देंगे और ये देखिए अच्छे से सारे मसाले हम मिक्स कर देंगे, यानी एक एक लच्छे के ऊपर हमने अच्छे से मसाले हैं वो कोट करने हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल हमारे लच्छेदार प्याज हैं वो तैयार हो चुके हैं। आप salad के तौर पे इन्हें खा सकते हैं या वैसे भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार टेस्टी होते हैं। तो आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।